इसे भाई सिवा पांडे बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड अमर जीत दूबे जी ठीक है ओके अब तो दूबे जी कहने में भी गड़बड होता है कुछ लोग कहते हैं ऐसा ना बोला करो भाई दूबे जी को लोगों ने बदनाम कर दिया कफी एक्सरसाइज 9.2 होगा स ठीक है रस्मी नाम है आपका ठीक है ओके है ओके चलिए तो कुश्चन नंबर जो सिकेंड है साथियों कल मैंने 9.1 पढ़ा दिया था 9.1 में एक ही प्रस्न था आज 9.2 पढ़ेंगे ठीक है विसाल सिंग जी बिलकुल ठीक है आज 9.2 पढ़ेंगे 9.2 में बच्चा 6 सवाल ह इसमें कितने प्रस्न है छे प्रस्न है इसमें ठीक है विरतंजय भरत द्वाद जी ठीक है चलो फिर हम सुरू करते हैं एक्सरसाइज कौन सा है यहां पे नोट कर लो इकसरसाइज 9.2 क्लास 9 यह सभी बोर्ड के लिए है चाहे यूपी बोर्ड हो सिबेसी हो विहार बोर्ड हो कोई भी बोर्ड हो सभी बच्चों के लिए है जो भी 9 में पढ़ते हैं अब ध्यान देना क्या कह रहा कोईश्चन में वो हम बाद में देखेंगे सबसे पहले हम एक फिगर ठीक है सबसे पहले हम चित्र बनाएंगे चित्र कहां इधर साइड बना दे या उधर इधर बना दे अच्छा रहेगा न है यहां दिख तो रहा है देखो यहां पे समझो यहां पर हम चित्र बना देंगे आप सभी अच्छा यह बताओ कौन-कौन किताब लिया NCRT वाली बोलो यास NCRT वाली किताब लिये हो तो बोलो यास दिख रहा यहां तक ओके बुक लिये हो ना भाईया NCRT वाली की नहीं देखो किसी स्टेट की NCRT की बात हम नहीं कर रहे हैं आपकी जो मुख है NCRT की बुक है वो आपके पास होनी चाहिए ऐसे बनना है ना चित्र आपकी बुक में थोड़ा सा छोटा बड़ा हो सकता है लेकिन है ऐसे ही यह लो बन गया की नहीं हंसराज ठीक है ठीक है ठीक ठाक है ओके गुड चलो तो इनके नाम रख दो A, B और C, D ठीक है तो बच्चे इनके नाम क्या है A, B, C और D आपको पता यह क्या है यह एक समांतर चतुरभूज है क्या है यह समांतर चतुरभूज है और जहां पर यह रेखा के मिलती है इसका नाम ई है इसका नाम क्या है एस कंव क्लियर है इस बिंदर सिंग्व चंदादेवी रजक चांदनी कुमारी यह सब अलग अलग हैं तो इतना ठीक है मैंने क्या कियाभी कुछ नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ किताब से चितर बनाया है बस यहां बोर्ड पर आप लोग भी बना लो कांपी और पैन लेके बैठना किताब के साथ में अगर पढ़ना है सही सही, यह एक कलास में ने बैठने देंगे हम, फालतु यहां पर वैसे मजा पढ़ना इमानदारी से ठीक है कोईस्टन आसान भी नहीं है इतने नाइन चैप्टर चल दाए एक जुलाई से पहला अध्या चलेगा जितने भी नए बच्चे जुड़े हैं सुन ले एक जुलाई से साम साथ बज़े से पहला अध्या चलेगा एक सरसाइज वन पॉइंट व ठीक है तब तक हम प्राइल करते हैं कि सभी बच्चों को बता दो कि बाई एक जुलाई से चलेगा सभी आजाए टाइम जान जाए एक जुलाई को सो दो सो बच्चे कम से कम होने चाहिए लाइब में उससे कम नहीं सबको सेर कर दो जितने आपकी साथ ही है सबके साथ हाना को एक जुलाई को ठीक है हां चलें फिर पूजा या दो ठीक है तो यह मैंने चितर बना लिया आप चलो कुश्टन पढ़ो क्या कहता है जो भी NCRT की बुक लिए हैं वो कुश्टन पढ़ें कहरा कि आकरती 9.15 में 9.15 में का मतलब यह है कि किताब में बहुत सारे चितर बने होते हैं तो उनकी नंबरिंग की होती है थीक है तो इसलिए इसको 9.15 चितर नंबर कहा गया है इसमें कहरा है ABCD एक समांतर चतुरबुज है समांतर चतुरबुज का मतलब होता बहिए पैलोग्राम ठीक है क्या होता है पैलोग्राम यही होता है ना परलो ग्राम यह क्या एक परलो ग्राम है इसमें कहरा AE perpendicular DC यह आपके चितर में कहरा है AE जो है वो perpendicular है केसपर DC पर AE मतलब यह पुजा AE लंबोछ है केसपर DC पर भाई है ही सिम्पल सी बात है AE ऐसे आई है DC इस ऐसे में थी तो यह ऐसे मिल रही ना इस पर परपेंडिकुलर हो रही न ठीक है आगे कहरा कि CF परपेंडिकुलर है यानि कि लंबवत है AD पर CF किस पर लंबवत है AD पर अब मुझे बताओ CF कहा है CF कहा है कहीं दिख रही तुमें CF क्या है परपेंडिकुलर है लंबवत है, किस पर है AD पर है, तो बच्चा CF सिंपल सी बात है दिख रही है AD पर हाँ, CF भी क्या है AD पर perpendicular है AD ये वाली line, मतलब ये ऐसे है AD, तो CF ऐसे आके मिली नहीं है भाई सहाब ऐसे आई ना इधर साइड से वो देखो ये CF AD, इसका मतलब ये क्या है इस पर लंबवत है, मिन्स क्या है perpendicular है, ये इतना आपकी किताब में दिया गया है ठीक है इतना किताब में आपकी दिया गया है आगे देखो आगे क्या कहता है, फालतू बच्चों को भाई बलाग करते जाओ, जितने भी आप लोग देख रहे हो ना, क्या करने बैठे हो बलाग करो फटा-फट, चलो आगे कहता कि यदि A, B, 16 cm है A, B, कितना cm है, सब ही बताओ रेस्मी कुमारी बताइए हंस राज, आप भी बताइए A, B, कितना है भाईया, ये है A, B कह रहा है, 16 cm है प्यार से समझ में आजाएगा A, E, 8 cm है भाई सहाब, A, E ये जो लाइन आई है ये कितना है, 8 है इसको लिख लो कितना, 8 लिख लो ये कितना है, 8 cm ठीक है, मैंने लिख लिया रेड कलर से कहरा कि C, F, 10 cm है C, F C, F ये कितना है, 10 cm है अभी देखते जाओ, क्या क्या दिया है तो कहरा कि फिर A, D बताईए A, D बताईए A और D मतलब हमें इधर वाली लाइन निकालना है भाई सहाब, ये बहुत सिंपल साइज इसमें देखो, दो चीज है दो क्या है इसमें दो तिर्भूज बने हैं आपको दिख रहे न एक समांतर चतुर्भूज के अंदर दो तिर्भूज बने हैं बने हैं न तो ध्यान से देखो हमें इसमें दो तरह का छेतरफल भी निकालना चाहिए मतलब दो परकार से हम इस समांतर चतुरभूज का तिरभज वो छेत्रफल निकाल सकते हैं आप लोगों को मैंने सायद वो नहीं बताया था क्या इंट्रोडक्शन समांतर चतुरभूज का छेत्रफल क्या होता जानते हो फार्मूला चाहे तो लिख लो फिर जब एक तरफ से पढ़ाएंगे एक जुलाई से तो उसमें सब डीटियल में करवा देंगे अभी भी समझा रहा हूं केवल इंट्रोडक्शन नहीं करवाया हूं बस चलो लिखो क्य एडी नहीं मतलब सीडी इसको आधार माने कि समझ रहे हो जब हम सी और डी को आधार माने तो इस पर लंबहुत कौन है एई है न एई है न तो लिखो समांतर चतुरभूज एबी सीडी का छेत्रफल लिखो समांतर चतुरभूज एबी सीडी का छेत्रफल अब मैं पूरा ल शेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा जानते हो जब हम सीडी को आधार मानेंगे तो बहिया हो समांतर चत्रुभूज का जो शेत्रफल का सूत्र होता है आधार गुणे परपेंडिकूलर हाइट होता है मतलब लंबवत उचाई होती है तो आधार cd है और इस पर जो लंबवत उचाई है a e है तो लिखो cd into a e बोलो इतना ठीक है ना इसमें किसी को कोई समस्या मस्ती चैनल आ रहा समझ में बच्चा हां सोनिय राय सबको आ रहा है ना इतना समझ में आया c d into a क्योंकि समांतर चतुरभूज का जो शेतरपाल होता है यानि area परपेंडिकूलर ओ स्वरी area परलोग्राम जो होता है वो base into perpendicular height होता है वो मैंने कर लिया लेकिन इसमें एक चीज़ और है वो क्या है अगर हम a d को base माने a d को base माने तब हमारी perpendicular height cf है बोलो है न तो हम दोनों condition यहां पर रखेंगे तब ही हमें a d कमान आएगा क्योंकि a d तो कि दिया है अगर हम c d को base मान के ऐसे रख दें तब तो इसमें a d सामिल ही नहीं हो रहा है हमें a d कमान निकलना इसलिए लिए में a d को भी क्या करना पड़ेगा इसमें सामिल करना पड़ेगा तो जब हम a d को base मानेंगे तब हमारा base एडी हो जायागा इसका चितरफल का सूत्र क्या बनेगा ध्यान दो दोनों बराबर कर देंगे एडी इंटू यह सीएफ एडी इंटू क्या हो जाएगा सीएफ समझ में आया हां देखो समझ में ताब आएगा बच्चा जब बिलकुल दिल लगा के इमांदारी से समझोगे क्योंकि यह बहुत अच्छा समझने वाला चैप्टर नहीं है पाथ समझ में आई न यह आफान नहीं है बहुत ज़्यादा एड्वांस में था यह बहुत दिमाग जो लगा के पढ़ेंगे बच्चे उन्हीं को आएगा बाकी पल लेना पढ़ेगा एक जुलाई से सुरू से पढ़ना चलो आगे देखो यह हो गया अब हमें क्या-क्या दिया है देखो CD भाई कोई बताएगा CD कितना होगा कोई बता होगे नहीं तो क्या होगा कुछ नहीं होने वाला हलो पूजा कैसी हो मोई तुम कहां से हो हां तो आही करो बाकि कुछ ना करो चलो बच्चा अगर यह समांतर चतुर्भूज है तो समांतर चतुर्भूज की सम्मुक बुजाएं बराबर होती है होती है कि नहीं अरे गधों जब अगर कोई चतुर्भु जैसे समांतर होता है मालो एक आयत ही ले लो तो इसकी सम्मुख बुजाएं बराबर होती की नहीं होती है ना होती है ना तो समझ गए ना यह क्या होगी आपस में बराबर होगी ना आमने सामने की अरे इडियट जब यह 16 होगी तो यह भी क्या हो बीनु सिंग थोड़ा वीडियो पीछे करके देखो बच्चा मनोज यादो थिक है तो यह कितना हो गया सीडी कितना हो गया 16 सेंटीमीटर इनके मान रखदो ला करके फटफट सीडी 16 सेंटीमीटर ए ए कितना दिया है कोई बताएगा ए अरे यह पूछ रहा हूँ ए ए कितना दिया है सौरव कुमार चांदनी स्याम जी दूबे मनी संसू अरे फिर नहीं बोल रहा कौनो कितना दिया है एई देखो हम लिख दें च्छाप दें और तुम जल्दी जल्दी उतार लो ना इससे कुछ नहीं होने वाला है यहां देखो एई एई दिया है ना 8 सेंटी मिटर ऑधो किकर बहुत अच़् बहुत अच्छे सबसे पहले अंसू ने बताया ठीकराइऑ अंसू जी बहुत अच्छे चलो यह कितना दिया है बच्चा 8?. दिया भभू ठीक 10 cm दिया गदों तो यहां से निकाल लो 16 x 8 बटा 10 बराबर AD अब हल करना तो तुम जानते ही हो इतना तो गदा हो नहीं इसको हल करके कोनों उत्तर बता पाएगा इंदी स्टेटस बीडियो बिसाल सिंग बच्चा यह बता तुम्हारा नाम राज बिसाल सिंग ऐसा क्यों है दो नाम मिला के क्यों बनवाए हो एक नाम से नहीं काम चल रहा था राज सिंग या बिसाल सिंग राज बिसाल दूबे सिंग सब मिला लो एक कमे खिचड़ी कर लो आया समझ में एडी कमान कोई बताएगा फाइनल हल करके अरे भाई साहब दसंबलो में बदलना नहीं जानते हो तुम यहां से इसको एडी हल कर लो तो एडी बराबर आएगा बारा दसंबलो सम्थिंग आएगा अरे बराबर दसंबलो कितना आयगा पांच आठ दका आयगा डोएल पॉइंटेट सेंटीमिटर आयगा अब कुछ लोग कहेंगे यह भी नहीं समझ में कैसे आया रहे बाई साहब यह इसी को तो मैंने किया था यह देखलो इतने बड़े गदा है ओ तुम लोग मुझे नही पांच घटाओ एक आया उपर फे चार उतार लिया सारी साइब आए गई इसकी 12.8 बहुत अच्छे अंसु मिस्रा बहुत अच्छे बेरी गुड अंसु जी का कमेंट सबसे पहले आ रहा से आम जी भी दूसरे नंबर पे लगे हैं ठीक है ठीक है तो यह घटा लिया तो अब कितना जाएगा पांच दूना दस घटालो बच्चा चार आएगा उपर दस हम ल यह एडी मिल गई कितना मिल गई बच्चवा 12.8 मिल गई कितना मिल गई 12.8 देख यदि ए एफ जी और एच करा कि करमसा समांतर चतुरुभुज समांतर चतुरुभुज को पैरलोग्राम बोलते हैं इंगलिस में ठीक है एबी-सी-ड के मद्ध बिंदु है मिनस मीड पॉइ कीजिए यसी दिखीजिए की एर में सोता है यहां पर एरिया है यह उसका सिंबल बना है इफ जी एच इक्वल हाफ एर अबी सीदी है जब आपने इसका इंट्रोडक्शन पार्ट देखा होगा नाइन चैप्टर का उसमें स्टार्टिंग में आपको समझाया गया था अगर न चतुरूज है मतलब पेलो ग्राम है और इसके अंदर में अगर कोई दिर्फूज बनता है ट्राइंगल बनता है जो की इसको ऐसे करनेक्ट करता है आप इब इसे समझो मतलब नीचे सम्सके सब्सक्रा रापा और जो ट्रेंगल आपका बना है जिसे APB बोल सकते हो इसका भी बेस क्या है AB ही है अगर ऐसी हिस्थिति कहीं होती है प्यारे साथियों तो वहां पर क्या होता है यह पर्मिये लागू होती है यह सुत्र लागू होता जो भी तुम समझे लो यह इसका मतलब क्या होता जानते हो यहां पर पूरी बात नहीं लिखी गई है इधर पहले समझ लो मैं बता देता हूं यहां पर समझो पहले वो पूरा नहीं सिद्ध हो रहा है मतलब उसके अकार्डिंग नहीं है यहां समझो जैसे अगर हम यहां कहें कि area of area of या फिर तिरभ हम वह किसके वराबर होगा पता है half और इसका नाम पूरा कर लो cd half area of Quadrateral A, B, C, D यह पर्मी है इसको याद रखना समझ रहे हो न इसमें वो पूरा-पूरा लागू नहीं हो रहा है इसमें मुझे लग रहा है यह पूरा है भी नहीं हाँ इतना ही है तो यह कुछ अलग है जो हम बताना चाहते थे वो इसमें नहीं है ये है इसको याद रखना हर जगा मोड मोड पे काम लगेगा अगर कहीं ऐसी स्थिति बनती है कि कोई भी चतुरभूज दिया गया है पैलोग्राम दिया गया है उसके अंदर में कोई तिरभूज बन रहा है जो की बेस कॉमन है मतलब चतुरभूज और उस तिरभूज दोनों वो एक बटा दो गुड़े समांतर चतुरभूज के शेत्रफल के क्या होगा बराबर होगा एक चीज यहां पर और ध्यान देने लायक है दिल से समझोगे इमांदारी से तभी समझ में आएगा मैं बता दे रहा हूं कमेंट के पीछे ना पढ़ो कि हम सब का नाम बोलें कि अगर यह फिगर ऐसे बने यहां पर ना कनेक्ट हो यह तिरभुज और यहां से निकल करके यह आई से कहीं आए यहां पर इसे बीचे मिल जाए तब फिर यह फार्मूला लागू नहीं होगा फिर इस नियम के खिलाफ हो गया ओ अध समझ रहो ना मतलब वहां पर कनेक्ट होना जरूरी है इसके अलावा इसमें एक इस्थिती और भी हो सकती है अगर कहीं ऐसा मिलता है तो याद रखना अगर आपने एक्सरसाइज 9.1 देखा है तो उसमें यह था कोईस्चन इस टाइब का कई कुईस्चन मैंने करवाय थे तो प्यारे बच्चों अगर इसमें ऐसे बने यह ऐसे बने ऐसे तब भी यह लागू नहीं होगा अब कहो कि तब काहें नहीं लागू होगा जब नीचा वो कनेक्ट करता है उपर हो करता है तो काहें नहीं लागू होगा बाब यहां से यहां तक है यानि अगर यह कुल मिला के पांच है तो यह तो तीने हो रहा है न तो ऐसी स्थिति में यह लागू नहीं होगा समझ गए यह कांसेप्ट था जो कि आपको सबसे पहले बताया गया था मैंने थोड़ा सा रिवाइच कराया अब इसे पूरा इंड तक सब्सक्राफ नहीं है चलो अब क्या करना है जो करना उस पर देखते हैं कुष्टिन तो मैंने पढ़ दिया था ना एक बार जो यह मद्दबिंदू के साहरे एक बीच में पैलोग्राम बन रहा है इसका जो एरिया है साथियों वह टोटल बढ़के वाले जो चतुर्भूज है यह पैलोग्राम है उसके एरिया के एक बटादो के बराबर होगा यह हमें दिखाना है चलो लिखो इन पैलोग्राम एव थोड़ा सा रुक जब रेड कलर में दिखा देता हूं अब हम किसमें चलेंगे इसको इसको ले रहें ध्यान देना इन तिर्भूज वह सवरी पैलोग्राम एवी एफ एच जहां-जहां मैं रेड कलर में बिंदी रखा हूं इतना ही लेना है तो चलो आगे लिखो उपर लि पैलोग्राम एवी एफ एच ओके इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं न हिंदी वाले हिंदी में लिखले मैंने बता दिया इसमें क्या होगा अब ध्यान से समझो जैसे अभी मैं इदर जो वजाई कर रहा था आदा गंटा वही इसमें लगेगा इसमें अगर तुम ध्यान द रहा है उसके अंदर एक तिर्भूज भी बन रहा है वैसे कुना जैसे अभी बताया था बन रहा है तो इसमें अगर हम वही रूल लगाएंगे जो अभी मैंने बताया था तो क्या होगा भी तिर्भूज का जो छेत्रपल है बाबू वह एक बटा दो और चतुर्भूज के जो फैलोग्राम के चेत्रपल के बराबर होगा तो चलो लिखो एरिया आफ हे एफ लिखो एरिया आफ हे बाबर तिर्भूज हे एफ का जो छेत्रपल बराबर लिखो एक बटा दो एरिया आफ हिंदी इंग्लिज दोनों मैं बोल रहा हूं एक बटा दो एरिया आफ क्या करोगे बहिए पूरा वाला ए भी एफ एच ओके ए भी एफ एच यह ठीक है यह फार्मूले के अकार्डिंग सेटलमेंट हो गया यह एफ एच है ध्यान देना इधर कट नहीं रहा है यह लो ठीक है ओके भाई चुप हो जाओ चलो इतना हो गया लिखो इतना साथ साथ में नोट डाउन करते रहो क्योंकि बोर्ड आठी हो गया अब प्यारे बच्चों यह देखो हमें जो करना है वो तो हमें दिखी रहा है यह तो मैंने जितना रेड किया था उतना कर लिया लेकिन अब इसी परकार हम नीचे भी चलेंगे नीचे कहां चलेंगे देखो हमारी रेड लाइन बदल रही है अब यहां मिट गया HCD, okay, FCD, मतलब इतने में अब हम जो कुछ करेंगे करेंगे, तो लिखो इसी परकार, लिख लो जो चीजे में बोल रहा हूं, मैं सब कुछ लिखूँ का नहीं, लिखो, in, परलोग्राम, इसका एक चिन भी होता है, परलोग्राम का मैं भी बनाऊंगा, लेकिन आप लोग कन्फ्यूज हो जाओगे, लिखो, क्या लिखूँ है, ह से सुरू करूँ, कहीं से भी पढ़ लो, देखो, इसका नाम लिखना है, चाहे तो तुम यहाँ से सुरू करो, चाहे, एक से चाहे, आप से चाहे, डी से, तो हम यहीं से सुरू कर देते हैं, cd, इन पैलोग्राम, cd, hf, cd, hf, cd, hf, cd, hf, भीया, जैसे इसमें a, b, f, h, हुआ था, a, b, f, h हुआ था, वैसे इसमें cd, hf, ठीक है, आप सारी कहानी इसमें लागो होगी, जैसे इधर ही करे था तुम उसमें, वैसे इसमें भी ओगा, तो इसमें ट्राइंगल वा कहा गा भई यह है है इस एफ लिखो एरिया आफ एरिया आफ एच जी एफ एच जी-एफ यह फिर तुम जी एच एफ कुछ भी लिखो कुल मिला के यह तीन और नाम आना चाहिए बस ठीक है लिखो इसी तरह एरिया आफ है यह जी एफ इकवल एरिया आफ एच जी एफ इक्वल हाफ एरिया आफ पूरा चत्रभूज का नाम लिख दो cdhf ठीक है cdhf cdhf तो प्यारे बच्चों आप इनको equation number डालते चलो ठीक है हिंदी वाले ऐसे लिख लेंगे तिर्भूज एच जी एफ का चेत्रफल बराबर एक बटा दो तिर्भूज ओ स्वरी एक बटा दो चत्रभूज cdhf का चेत्रफल ठीक है तो आपका यह equation number जो पूरा रहता हूं स्क्रीन साथ निकाल लिया करो बीच बीच में चलो इतना हो गया अब हम क्या करेंगे अब इन ही दोनों जो हमारे समीकरण आये है equation इनको जोड़ देंगे पटक के और जैसे जोड़ेंगे न वैसे खट से उत्तरा जाएगा चिला के चलो देखो कैसे मारे यहां लिखो आन एडिंग हान एडिंग होग लिक्त फर्ष्ट फ्लस हिए कि अक्वाइशं सीकेट हिंदी मीडियम वारे लिख लें आ keeping लें समीकरण एक और को जोड़ने पर समीकरण 1 और को समीकरण 2 को जोड़ने पर ठीक है तो प्यारे बable द Exactly यहां पर देखो इसमें HGF है इसमें HEF है हमें लाना क्या है EF जी यह चलाना है बैया हो बाबू हो पहले यह आओ सब लोग आओ जल्दी आओ क्या है HEF न देखो HEF और में का है HGF यानी कि इधर थोड़ा देखो मैं इसका अपरेशन करने वाला हूँ तुम यहां समझो ध्यान से यह समझो यह कहानी समझो इसका नाम है है HEF हो हां ठीक है ओके और यह मैंने इसका नाम लिखा है HEF और निचका वाले का है है HGF चल भाई आजा बेटा तुम भी आजा इसका नाम मैं इसमें लिखोंगा लेकिन मैं अगर कुछ और कर दूं तो गड़बड हो जाएगा न यह लो ठीक है है थोड़ा सा छोटा कर देता हूं काहे इतना बड़ा टंगरी फिला यह थोड़ा कंपएर प्वला चल इदार है प्रकेते में सम्धियान ना कर चल ठीक है समझ में आया अरे थोड़ा सा पिचक गया जगा कम थी नहीं तो सीधा-सीधा यही बन रहा है पूरा पूरा ना बन रहा है ना क्या बन रहा है अरे जो यह है वही मेरा मतलब मिलाने का था हो रहा है कि नहीं इफ जी अच हो रहा है ना यह कुल मिलाकर के कहने का मतलब अगर हम इसको और इसको जोड़ेंगे आधा आधा तो इसके बराबर हो जाएगा ठीक है मतलब कि फाइनल में हमारा वही आगया जो हमें लाना था हम आपको यही समझाने की कोशिस कर रहे थे जो समझने वाले बच्चे हैं वो बड़े प्यार से समझ जाएंगे देखो बच्चों अगर आपको यह नहीं समझ में आरा बाबूना जो बहुत ज्यादा कमेंट किये जा रहे हैं मैं सबका कमेंट देख रहा हूं लेकिन मैं क्या करूं ना पढ़ाँ कमेंट ही पढ़ू तुम जीरो लेबल से पढ़ो बेसिक से अगर नहीं आता तो पहले आपको हो जाएगा इफ जी एच इक्वल हाफ वही पूरा फाइनल में एवी सीडी हमें लाना क्या था एक बार कुश्चन में देखो यह यहीं तो लाना था ना एरिया आफ ठीक है हो गया यहां पे लिख लो एरिया आफ यह फिर ऐसे लिख लो चतुरभूज इफ जी एच का छेतरफल बराबर एक वटा दो चतुरभूज एवी सीडी यह भी एरिया आप में लिख दे रहा हूं यह हो गया फाइनल नीचे लिख दोगे हैंस प्रूब्ड क्या लिख होगे हैंस प्रूब्ड हैंस प्रूब्ड क्योंकि सिद्ध करना था और हिंदी में लिख देंगे इतिसिद्धम अधाहसिद्ध हुआ कुछ भी लिख दो यह हमें लाना था चलो कुश्चन क्या कहता है आपके सामने है आकरती 9.16 में इसका मतलब यह है कि आकरती में यानि चित्र में और वह चित्र कहां है अभी आपको दिखनी रहोगा तो मैं वह फिगर भ कि आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है कह रहा है कि इस चित्र में क्या क्या है आगे सुनो समांतर चतुर्भुज ABCD के अभ्यंतर में इस्थित कोई बिंदू है कोई बिंदू क्या है कोई बिंदू है कह रहा है न कोई बिंदू है दर्साइये की क्या दर्साना है एरिया अगर आपने पिछली कलास देखा होगा जिसमें इंट्रोडक्शन अगरा करवाया गया था तो उसमें आपको एक बहुत बड़ा टॉपिक समझ में आया था कि जब कोई भी दो समानतर रिखाएं हो और उनसे कोई एक चत्रभुज बन रहा हो साथ में बीच में उनसे कोई एक तिर्भुज भी बन रहा हो तो आहां पर क्या कंडिशन होती आप पड़े हो ना तो चलो फिर पह आगा चलते हैं इस चलो यए अप भी ऐसी कंडिशन है भी हं तो वह करने के लिए हम क्या करेंगे तो वुड़ेक रचना एक नहीं भी एक रचना कर लेंगे ये तीधा सीदा ख समझ रहा है ये क्या है आपका ये परकार शेतłem आप लिखो है 방 जिसे हथिंदी वाले लिखने रचना और इंग्लिफ मिel लिखने का इंश्डक्सन का सभ में लिखो मैं सब लिख आता हूं hitting इंग्लिस ठीक है आप हेडिंग डालो रचना लिखो ड्रा आलाइन इसका कुछ नाम भी देदू तबी तु लिखोगे कि कौन सा लाइन ड्रा की हो ना ड्रा आलाइन एकस वाई थ्रोपी एंड पैरलो ग्राम थ्रोपी एंड पैरलो ग्राम नहीं यार थ्रोपी एंड पैरलल एबी एंड सीडी मतलब समझों इंदी भासा में इसको कैसे बोलेंगे एक रेखा एकस वाई एक रेखा एकस वाई एबी और सीडी के समानतर खीचा इसको आप लोग लिख लेना मुझे लिखना जरूरी नहीं है ठीक है अगर हमने इसको खीचा तो यहां पर नीचे लिखो आता है आप सबको पता है अगर मैंने एक लाइन ऐसे खीच दिया तो भाईया एकस वाई एकस वाई सीडी के भी समानतर है तो बच्चा एकस समानतर होगा भी वाई के बोलो अगर एक रैटेंगल बनाते हो तो तुमारी यह दोनों समानतर होती न और यह भी तो समानतर होती होती है तो वैसे कंडिशन तो बन रही है तो इसको लिख लो यह क्या है इसके समानतर है तो आगे आता है AX parallel BY and AX parallel का चिन है यह BY and जैसे इधर AX BY के समानतर है वैसे इधर CY या फिर YC यह XD के समानतर है ठीक है आगे लिखो एंड AB parallel XY पहले हम इसी मिलेंगे इतने मतलब चतुर्भूज मिलेंगे उपर वाले में बस लिखो AB समानतर समानतर याक्स भाई इतना ठीक है इसमें किसी को कोई डाउट नहीं न चलो फटा-फट इसको लिखो जल्दी से यार सामने से मैं हटता हूं तो स्क्रीन साथ ले लिया करो मैं सामने ऐसे रहूंगा तो तुमें स्क्रीन साथ नहीं कर पाऊगे इधर साइड हटूंगा तो उल्टा पड़ेगा हाँ चलो लिखो जल्दी करो इतना हो गया एक पॉाइंट करते चलो क्योंकि इसमें मिटाना भी पड़ेगा अब आप यह कह कैसे लिखाय हो यह कैसे ए किसम इसमें उत्म लिखाये हो यह किसे आप तुम कोई कि वश्चाग में दो आइक कांश्टरक्शन बाइक उखना से घिक है वाइक बाइक आइक प्रेफे सेश्चान लिखना से चलो हो गया अब देखो आगे क्या होगा हम से अब पता है कि A B X Y यह क्या है समानतर चतुर्भूझ बन रहा है एक पैरलोग्राम बन ना तो लिखो इसलिए निचे लिखो इसलिए अब आगे आगे सम्झो अब आगे क्या करना है अगर यह एक पैरलोग्राम है A B X Y E तो क्या होगा बच्चा तिर्भूज A P B और तिर्भूज समझो जैसे मैंने बताया था ना कि जब कोई मैं हर बार बताता हूं यह फिर से एक बार समझे लो अगर इस तरह कोई आपका एक समांतर चतुर्भूज बना है और बच्चा उसके बीच में ऐसे कोई तिर्भूज बनता है जो कि इस आधार के इस कौन्ने से लेके इस कौन्ने फे उठता है मतलब समझना अगर यह कंडिशन होती है तो जो तिर्भूज का छेत्रफल होता है व तो आगे बढ़ते हैं मिटाने माला कहाँ गया यह भी एक लफडाय संब्सक्राइब जारूरत है चलो देखो समझो आगे अब समझो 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 अब अगर यह पैलो गर्हाम है तो लिखो अगे लिखो क्या लिखोगे इसलिए APB and ABXY are on the same base and between same parallel line AB and XY लिखो लिखते टाइम इसको थोड़ा सापको कि इतना ठीक है ओके क्लियर देखो यह चीज अगर मैं आपको ऐसे लिखूं डारेक्टली मैं थोड़ा सा मतलब टाइम ना आपका बचाओं तो बहुत टाइम लग जाएगा ठीक है तो यह चीज आपको लिखना था आप इसे लिख सकते हो हिंदी मीडियम वाले कैसे लिखेंगे उनको बता देता हूं अलग से जो हिंदी लेंगज वाले वो समझ लें देखो इसका मतलब क्या है यहां पी लिखा है इसलिए APB and ABXY are on same base and between same parallel line AB and XY इसका यह मतलब है कि अगर ABXY एक परलोग्राम है ABXY को हम थोड़ा shortcut में आपको दिखाने के लिए इसका एक नमूना इधर साइड में बनाके दिखा देता हूं तो देखो बच्चा यह कुछ ऐसे बंदा ना बाबू इसका नाम है यक्स इसका नाम है वाई इसका नाम है AB और इसके बीच में यह जो लाइन गई है कुछ ह इसका मतलब क्या है इसका मतलब भया सिंपल सा है कि AP देखो यहां पर लिखा था ना इसको लिख लो इसका मतलब यह है कि APB and यह पूरा ABXY आरां सेम बेस एंड बिट्वीन सेम पारलल नाइन सेम बेस पर हैं दोनों कौन यह तिर्भूज APB सेम बेस पर कैसे हैं दोनों का आधार AB है क्योंकि दोनों इसी पर बना है आप समझ रहे हो कि नहीं आधार तो इसका कोई भी मान सकते हैं उपर का नीचे का दिवाल थोड़ी खड़ी करनी को उपर से नीचे को नहीं आएगी है और यह जो ट्रेंगल है इसका भी आधार कहा है यह है यह है तो अगर यह द हिंदी बाले लिखें इफ लिए पहले उपर से नहीं समझो अगर AB XY एक पैलोग्राम है मतलब समांतर चतुरवूज है तो APV और AB XY दोनों समानाधार और समांतर लाइन के बीच बने हैं तो भाया अगर यह इस्तिती होती है तो क्या बनता है जो आपका पर्मी मैंने आपको पढ़ाया था वो लागू हो जाएगा तो चलो उसको लागू कर लो कि जो तिर्भूज का छेतरफल होगा वो बराबर चत्रफूज के चत्रफल के बराबर तो आगे लिखो इसलिए अए एरिया ए आर लिखा जाता है एरिया को साट करण में ठीक है ए एरिया आफ APV हुआ एरिया आफ ए पीबी क्यों वाई APV की बात हो रही अब यह कुछ और बात हो रही ठीक है यह बराबर होगा किसके यहां ट्रैंगल का भी चिंद बना लो नहीं तो लोग कहेंगगे का हो रहा है लिखो एरिया आफ ए पीवी एक्वल एक बटा दो एरिया आफ एरिया आफ ए बी एक्स वाई समझ में आ रहा ना बच्चे देखो जो भी कमेंट करने की नहीं आ रहा है मैं देख पा रहा हूं Mr. Sudhansu जी कमेंट आ रहा है तुमारा बच्चा प्रिया प्रियंका राज देखो जो कमेंट के पीछे पड़े हैं परिसान मतों मैं नाम नहीं बोलने वाला हूं पढ़ाई कर लो ध्यान दो बहुत ध्यान से समझो अगर आपने पहला चैप्टर से देखा होगा तो सब समझ में आएगा नहीं देखे हो तो आने वाली एक ता है ना आप कमेंट करके बता हो कि आपको समझ में रहा है यास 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 याँ नो भालो चलो तो यह आपका इक्वेसर नंबर फैस्ट हो गया तो बहिया जैसे जैसे हमने एक्स और बी वाई सके बीच ऊपर का किया था उसी तरह नीचे भी सब कुछ होगा ठीक है हम लिखेंगे इसी परकार उपर से मिकरेंगे आप लिख लो लिख लिए अब लिखो इसमें लिखो निकों यह नि वैसे नीचे भी आप करोगे X, D और Y, C में चलो लिखो इसी प्रकार लिखो लिखो फटा फट लिखो D, C और X, Y इसमें क्या रिलेसन है बाई बताओ बाई D, C या C, D, X, Y के क्या है समानतर है ना दोनों ऐसे ऐसे है ना समानतर है ना लिखो इसी परकार D, C, X, Y इज आ पैरलल क्या पैरलो ग्राम लिखो ठीक है चलो उपर लिखो इसी परकार इसी परकार C, D, X, Y इज आ पैरलो ग्राम हिंदी में लिखो इसी परकार C, D, X, Y एक समानतर चतुर भूज है ठीक है इसी परकार C, D, C, D, X, Y एक समानतर चतुर भूज है ठीक है तो इसमें तुम देख रहे हो तो इसमें भी जहां पर P है यह देखो आके बिंदू मिल रहा है यहां नीचे से उठ रहा बराबन तो इसमें भी वही चीज लागू होगा लिखो area of triangle D, P, C area of triangle D, P, C यह फिर आप ऐसे कह सकते हो P, C, D मतलब एक ही हुआ चाहे तो P, C, D बोलो चाहे D, P, C बोलो मतलब यहां पर एक ही हुआ क्योंकि कोई कोई कोन निश्चित नहीं है कि हमें क्या दिखाना ठीक है लिखो इस परकार लेकिन उसके पहले यह कहानिया तो लिखना पड़ेगा जो इसमें लिखा था इसको लिखो तिरभूज PCD चलो इसको फटापट नोट करो इसी परकार PCD and DC XY are on same base DC and between same parallel line XY and CD हिंदी में लिख लो इसी परकार तिरभूज PCD और चतुरभूज DC XY दोनों एक समान बेस और एक समान बेस DC और दो parallel या फिर हिंदी में लिखो भाई हाँ दो समान तर रेखाओं XY और CD के बीच में इस्थित है ठीक है समझ गए ना लिखो इसलिए तिरभूज PCD और चतुरभूज DC XY ये दोनों एक समान बेस DC है ना ये समान बेस DC और बिट्विन सेम पारल लाइन XY NCD मतलब इसका ये हुआ और एक समान समानतर रेखाओं के बीच में इस्थित है जितनी बार बोलेंगे उतनी तरह की परिभास आपको सुनाई देगी क्योंकि ये परिभास आपको बना के लिखना है इसमें कोई जरूरी नहीं कि आप सेम टू इसने इस तिर्भूज का भी बेस है तो वहीं चीज महां पर लिखा गया है ठीक है इतना समझ गया अबत्या तो अगर इतना समझ गये इसी कंडिशन बन रही है तो आपका जो तिर्भूज का शेद्रपल हो क्या होगा लिखो यहां पर इसलिए इसलिए area of area of p c d equal area of p c d equal half एप सीडी एक्सवाई लिखो एरियाफ सीडी एक्सवाई या फिर दीछी एक्सवाई पपैसे कोई दिक्कत नहीं किसी को न लिख लो फटा पर नोट करते चलो बच्चा यह हो गया आपका क्वेश्टन नमर जिकेंड देखो मिस्टर मुनना चोधरी क्या चाहते हो तुम्हे सब्सक्राइब सबस्क्राइब करें डेखों कि सबस्क्राइब करें मैं एंटाकर सब्सक्राइब करने लेकिन लेकिने पठाइबो कर लोट्राइब नहीं हैं आएँगी महvens और इस समझ में आता है आपका 6-7-8 कमयत पढ़ लो आपको नवाल आराम से आजाएगा अभी नया सत्राप का सुरू हो रहा बहुत आई में आपके पास जून जुलाई में तो आप एक-दो महीना देड़ महीना में उसको कम्पिलिट कर लो इसको आराम से पढ़ो कि बड़े प्यार से आएक एक दम पानी हो जाएगा उसके लिए पी बीर स्टडी अपली केसं डाउनलोड करिये और वन से टैन तक का पूरा कोर्स उसमें है अपली केसं में ठीक है एपली केसं एंड सिकेंड इक्वेशन जलो इनको दोनों को जहां आप जोड़े फटा फट वही आ जाएगा जो आपको लाना था देखो मैं बताता हूं वह कैसे आजाएगा पता आपको देखो वह इसलिए आजाएगा क्योंकि इसमें है कुछ खास वह क्या देखो ऑग पीसीडी ना तो बहिए अगर तुम इसको जोड़ दे रहे हो इसको जोड़ दे रहे हो तब तो पूरा-पूरा यह सीधा-फिदा जुड़ी जा रहा है बाकि आपका साइड का थोड़ा-थोड़ा बच रहा है है ना और वह तो उधर साइड बराबर है यही डी सी एकस वाई के और मुझे बाई एडिंग इक्वेशन फर्स्ट प्लस इक्वेशन सिकेंड ओके तो बहिए दोन इक्वेशन एड़ कर दो बाबू चलो-चलो क्या था पहला मुझे देखने दो APB then PCD लिखो APB APB यह पहले था आभी कुछ दर पहले आपने देखा था प्लस ट्राइंगल PCD इक्वल कितना आया था एक बटा दो ABXY ठीक है और इसमें क्या जोड़ना है एक बटा दो DCYX एक बटा दो DCYX इतना सब कुछ क्लियर है उदर मुझे लग रहा DC के बाद बाहर थोड़ा चला गया तो कोई दिक्कत नहीं मैं थोड़ा इसको इदर घुमा देता हूं चलो आप देखलो फटफट वस बिल्कुल टेंसन मतलो एक भी पैसे का चलो पहले इनका सलूसन देखलो बाकी उदर देखना जो छूट रहा को इस चन बाद दिखा दूंगा चलो तो भी आहो बाबू हो अगर आप इसको जोड़ोगे यह पी पीवी और यह भी पीवीड ऑड हो जाएंग और बराबर एख म्हक्राण दो नोच फिक चतुरबूज बन जाएगा तो इस तरह से हाiba निकालना चाहते शो बताओ शाथ नीकलना चाहते हो अरे वे तो रॉनह इने समय जूंड गया भांश N. चलो लिख लो एक बार और कि ए पी भी धान ये पी सीडी इक्वल मरकर चल रहा है कोई दिक्कत नहीं न अब यह बन जाएगा एक बटा दो अरे वही जो हमें लाना था भाई या वही तो आगया बाबू यह देखो सिधा-फिदा एरिया आफ एबी सीडी आप एरिया आफ एवी सीडी बस हो गया आपका अंसर आगया यह चलो लिख लो इसक्रिंसाट ले लो उसके बाद आगे बढ़ते हैं आटेंसान मतलो सब कुछ ले लो चलो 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 दिकरो यह आपका फाइस्ट पार्ट था इसमें का कॉश्चन का कौन सा था यह तो बच्चा बिल्कुल भी आप टेंसन मतलो बावू हां चलें आगे बढ़ें चलो ठीक है बिल्कुल मस्त है सब कुछ मस्त है एकदम ललन टाफ है जी से बोलते ना चलो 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 तो इस तरह से आपका क्या हो गया इसीद्ध हो गया इधर थोड़ा कट रहा होगा मै इसी यह वाई एक्स है वाई जड़ तो कहीं आएगा नहीं डीसी वाई एक्स नीचे लिख लो वाई एक्स समझे गए ना वगल में जगा नहीं इसलिए मने नीचे लिखा बाकि वगल नहीं रहेगा तो नोट कर लिए यह आपका फाइस्ट पार्ट था कॉश्चन नंबर 4 का पहला भाग था इसमें दो भाग है कि इसक्रीन साट ले लिए हो तो मैं मिटा दूं अगर नहीं स्क्रीन साट लिए तो वीडियो को रों करके तुरंद नोट करो फटा फट चलो चलिए इसका आप सिकेंड पार्ट देखिए पर यह साथियों जैसा कि आपको पता है इसक इसका मतलब यह है यह चित्र का नंबर है ठीक है नाइन पोईंट वान सिक्स इसी चित्र में यتना हमें प्रोब करना था उसकी सहायता से हम दूसरा वाला प्रोब करेंगे ठीक है उसको हम लिख के रखेंगे तो यह हमारा एक Track Cuando स्ट नमबर 3 बना था अब आपने रखा होगा Spiniquisya नमबर 3 बना था नहीं बनाया था अगर आप ने 301 कैसे नमबर तीन बना लीजिए ठीक है अब क्या करेंगे जैसे उसमें किया था वैसे इसमें भी करेंगे ठीक है रचना करेंगे इसमें करेंगे उसमें हमने ऐसे ऐसे लाइन कीचा था इसमें ऐसी लाइन खीचेंगे ऐसी ठीक है यह क्या करेंगे एक रचना करेंगे जिसका नाम आप लिख लीजिए पी क्यू ठीक है ओके अब ध्यान देना इस पी का यूज अब वह ऐसे बहुत कम जगा होगा जहां होगा आप देखिएगा मैं बताऊंगा आप कंफ्यूज मत होना इस पी और पी में ठीक है मैं बताऊंगा चलिए आप क्या करेंगे अभी अभी आपने देखा होगा एक छीज क्या देखा था कि जब कोई कोई 2 समान समानतर लाइन हो और उनके में में कहने का मतलब जैसे यह और एड क्या है आपस में समानतर हैं यह थोड़ा जादा टेंडी दीख रही होगी आपको इसलिए आपको लग रहा है कि यह ऐसा सही नहीं पैरलल नहीं यह बट यह पैरलल है देखिए थोड़ा ऐसा खीचना आप यह चित्र मैंने थोड़ा ज्यादा ऐसे कर दिया इसलिए आपको ऐसा लग रहा होगा तो यह भाईया लाइन ऐसे करते खीचेंगा ठीक है उसी फ्लो में यह ठीक है अब आपको पैरलल लग रहा होगा यह पैरलल है एडी और यह क्या है दोनों पैरलल ठीकार क्लियर अब के मतलब समझ ना यह दोनों पैलल है तो ए डी और पी क्यू दोनों क्या है समानतर जब है अ कोई दो ऐसी समानतर लाइन ने इनके बीच में कोई तर्बूज बन रहा हो देखो तर्बूज बन रहा है बहा है यह फिर लिख लें पीड़ी ए यह फिर पड़ लो पी ए डी एक तुर्बूज अवर एक चतुर्बूज सब ले के दिर और G विर्भूझ एह फीडी ठीक है तिरना एप वीडी डी यह ये तिर्भूझ사 एह से मतलब अभी अभी अब पीस है मतलब अभी अवस्थट मैं इसकी बात कर रहा हूं गरा देना तो याहां क्या लिखेंग तिरना फेट कठ सेत्रफ़ all ठीक है, ओके, लिखो, तिरभूज, A, P, D, इसके उपर थोड़ा सा एक चीज़ लिख लेना, रचना या कांस्ट्रक्शन, ठीक है, रचना या कांस्ट्रक्शन लिख लेना, आप लोग, लिखना, रेखा, A, D, के समांतर, P, Q, खीचा, ठीक है, रेखा, A, D, के समांतर, P, Q, खीचा, इसे लिख लेना, बाबू, ठीक है, उपर, रेखा, A, D, D, फार, डाउग, के समांतर, P, Q, खीचा, Q, फार, कुइन, ठीक है, अब तिरभूज, A, P, Q, का जो शेत्रफल है, वो किसके बराबर होगा, बाबू, बराबर, एक बटा, दो, चतुरभूज, पूरा-पूरा, A, P, Q, D, ठीक है, A, P, Q, D, लिख लीजिए, A, A, P, Q, D, यह आपका equation number हो जायागा, फूर, भाई, तीन तक हुआ था, तो यह चाओ था हो गया, इसमें किसी को कोई doubt है, तो बताओ, नहीं ना, कोई doubt नहीं ना, अब इसी परकार, समझना, अभी हमने सारी कहानी सिर्फ यहीं तक किया है, एक बार फिर से समझे, A, P, Q, D, यहीं तक किया है, अभी हम इधर साइड में कोई बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन अब इसको भी लेंगे, यह थोड़ा जाधा बड़ा दिख रहा होगा, आपको ना, जाधा बड़ा दिख रहा है, लेकिन यह आधा है, ठीक है, यह थोड़ा ऐसे लंबा खीचना था, यहां अच्छा बना होगा है न तो भाई यह आधा चतुरूभूज है यह आधा है देखने में आपको भले आधा ज्यादा यह लग रहा है लेकिन आधा है ठीक है आप समझना अब नीचे लिखोगे इसी परकार लिखते चलो बिल्कुल समझोगे तो समझ में आएगा बाबू कामे है पी बी किक्यू में इसमें भी बिल्कुल ऐसे ही हो जाएगा एकदम पूरा is a ही हो जाइगा क्योंकि इसमें वी क्या है एक दिर्बुझ क्या यह सकते हैं पी बी सी हा लिखो कि लीं यह से लेλο कि बिसी qué appointed त्यूटनर के थोड़ा सा मटमील हो गया है यह भी क्या एक तिर्भूज है तो इसमें हम लिख सकते हैं पी बी सी लिखो तिर्भूज पी बी सी बराबर तिर्भूज यह तिर्भूज का चिन है पी बी सी बराबर एक बटा दो पी बी सी क्यू ठीक है पी बी सी क्यू पी बी सी क्यू यह कोईसन नमर हो गया पांच इसमे पे काम करेंगे इनको दोनों को जोड़ देंगे लिखिए आप लिखिए हिंदी में लिखिए समी करण यह लाइन ऐसे मैं खीच दे रहा हूं आपको अंतर जनाई पड़े क्या अलग अलग है देख रहा हो ना भाईया यह लाइन देख लो अब इसमें कन्फ्यूज नहीं होन उदर का लाग है इदर का लाग है समी करण चार दन यह पांच इन दोनों इक्वेशन को हम जोड़ देंगे अब यहां पर समझना चार नंबर में है APD इसमें है PBC तो यह दोनों जूड़ जाएंगे लिखो तिरभूज APD धन तिरभूज PBC बराबर इधर वाला भी जूड़ जाएगा हाफ APQD और इधर हाफ पीवी सी क्यों ओके लिखो एक बटा दो APQD इधर करा है कि नहीं दिख रहा होगा तो मैं दिखा दूँगा बिल्कुल टेंसन मतले ना दिख तो रहा ना भाईया पूरा दिख रहा ना बाबू आहां दिख रहा है अब मैं इसको थोड़ा इधर सलूशन पर मूब करूँगा बाद में आपको पूरा दिखा दूँ दो आपके जाना ने टेंसन मतले ना बिल्कुल बाद में एक नजर में दिखा दूँगा चलो इन दोनों को जोड़ना है चलो भाई देखो समझना मैंने आगे वाला बराबर का एक हिस्सा इधर का है एक बराबर के उधर का है तो बराबर के इधर का जो चौता समीकरण का आप इसका भी यह लिखेंगे एक बटा दो पीबी सी क्यू आप एक चीजिए यहां देखना यह दोनों तिरुबू जुड़ गए बहिए चतुरुबू जूड़ रहा है एपी क्यूडी और यह पीवी सी क्यू तो जब यह दोनों चतुरुबू जूड़ेंगे तो बढ़ का वाला बन जाएगा ना बाबू बन जाएगा ना इसे एक वैसा नमबर छे नाम देदीजिए क्या नाम देंगे एक वैसा नमबर छे ठीक है तो इन दोनों को जोड़ोगे तो क्या बनेगा बैसी दी सी बात है इसको तो जैसे है ऐसे ही रहने दो ऐसे ही रहने दो इसमें तो जुड़ के कुछ नया बनेगा नहीं लेकिन उधर वाला ये दोनों चत्रभूज जुड़ जुड़ के A B C Q C D बन जाएगा A B C D बन जाएगा ठीक है तो हम इसे लिखेंगे तिर्भूज A P D धान तिर्भूज P B C इक्वल ये हो जाएगा आपका क्या पूरा पूरा A B C D जो हमें सिद्ध करना था ऐसा कर सकते हैं कि नहीं या फिर इसे भी एक काम कर सकते हो क्या जरत थोड़ा समझना A P D और P B C है न भाई ये चीज तो अभी कहीं और भी आया था एक नजर देखो पीछे कहीं आया था ना यानि इसको हम जो सिद्ध करना था वही लिख सकते हैं P B C और A P B ये जितना प्रूब करना था ये इधर वाला अभी रूब कूंब बताता हूं कैसे एम तो कुमा रहा हूं समझना ठोड़ा सा थोड़ा सा समय ना ईसे देख कर लिकशों ए पीक B धन ये आपका PCD कैसे इसको लिख रहे हैं अभी थोड़ा समझना में बता रहा हूं इसको थोड़ा मैं छोटा फालिख देता हूं हां ठीक है थोड़ा छोटा लिख लो यह तिरभूज APB जैसे यहाँ पर लिख रहा था area बराबर वह ऐसे भी लिख सकते हो थोड़ा सा गंदा लग रहा ऐसा मैं इसको clear कर देता हूं इदर से गुमा के एक मिनट रुकना बाकी हो गया हाल हो गया थोड़ा सा clear कर देता हूं जाना नहीं रुक जाओ देखे इसको मैंने एक देम clear कर दिया अब यहां से आपको समझ में आ गया होगा बिटा देखो यह दोनों जब जूड़ेंगे तो पूरे पूरे complete बड़े बाले चतुरभूज के बराबर हो जाएंगे बाई सीधी सी बात है यह चतुरभूज इतना और यह इतना दोनों ज झांल और यह झांटेन है आप निचलिक लिजिये फट फर दूेक यह समी कर थे रचेशे फटापरक Register त्रहीं टेजु से वह दफट लिखे लेकिये यह वैसा मटासे 6 है फाइनल ये वना है ठीक है वो भी दृ टालिकिन इसको मैंने मन राका तो फाइने मां तो इसे अब को दन अब लिखो समी करण तीन वा छे से ठीक है तीन और छे से जो आंसर लाना था वही लिखतीजी लिखे एरिया आफ कि एपी डी वहीं यही तो है एपीडी धन एरिया आफ ये पीवीच्य और बरावर हाफ ABCD के परावर यह है इसको लिख लो एरिया आफ APB और धन एरिया आफ PCD ठिक है और हमें लगता है यही तो सिद्ध भी करना था ना नीचे लिख दिजिए हैंस प्रूब्ड आता हैं सिद्ध हुआ क्या हुआ सिद्ध हुआ हैंस प्रूब्ड टिकर डन लिख लेजिए मैं सामने से हड जाता हूं वीडियो करों करके स्क्रेंश लेजिए कोई डाउट है तो बताइए दिखे कोईश्चन थोड़ा सा दिमाख वाले हैं मैं एक नजर में पूरा दिखा देता हूं आप देखिए एक नजर तो याद रखना exercise 9.2 और last question है आज question number 6 ठीक है उसके बाद आपका 9.2 खतम 9.3 शुरू होगा question देखिए बहुत आसान है बिलकुल कहानी जैसा है कहरा कि एक किसान के पास PQRS के रूप का एक खेत था उसने RS पर इस्थित कोई बिंदू A लिया पहले परसन को पढ़ उसके बाद फिर हम आपको इसके बारे में बहुत अच्छे से समझाएंगे ठीक है उसके बाद आगे कहता है खेत कितने भागों में विभाजित हो गया जब उसने ऐसा किया तो खेत कितने भागों में बट गया और इन भागों के आकार क्या है वो भी बताना है कि तिर बु बराबर भागों में बोना चाहती है वह किसान नहीं है लेडीज है बोना चाहती है न तो बराबर बराबर भागों में बोना अगर चाहती है तो वह ऐसा कैसे करें इसका समधान भी करना है तो पहले हम इसका फिगर बनाएंगे फिगर के अधार पर ही कुछ होगा इसमें PQRS के आकार का है PQRS के आकार का मतलब यह है यह कोई भैस बैल के आकार का नहीं भाई PQRS चार क्यों दिया है क्योंकि चतुर्बूज के आकार का है हां तो हम माल लेते हैं कि किसान का खेत कुछ ऐसा है यह क्या है उसका फिगर है इसका नाम हो गया पी क्यू आर एस इतना ठीक है या फिर इसका नाम आप कुछ और तरीके से भी लिख सकते हो आर को इधर लिख दो या इसको उदर लिख दो कैसे भी कर लो आप ये ऐसे कर लो ठीक है P Q R और यस डन ऐसे लिखा था मैंने ठीक है मैंने खेद बना लिया कहरा कि उसने R E S पर इस्थित कोई बिंदू A लिया और उसे P Q से मिला दिया तो R E S पर इस्थित कोई बिंदू माल लेते हैं A ले लिया कहरा फिर उसे P Q से मिला दिया लो हमने वो भी कर दिया जैसे कहरा वैसे करना बहुत आसान है ठीक है कहरा खेद कितने भागों में विभाजित हो गया तो इसमें जितने प्रस्ण पूछ रहा है यहां पर आप लिखोगे हल और इसका हम पहला अंसर डाल दे रहे है वैसे इसमें कई प्रस्ण नहीं है जितना भी पूछा है पहला दूसरा डाल के लिख दे रहे है ठीक है तो आप लिखोगे बाबू कि खेद तीन भागों में विभाजित हो गया ठीक है नहीं समझ में आ रहा है भी बता रहा हूं कैसे एक, दो, तीन भाई सिम्पल सी बात है नाम लिख दो इनके A, B, C तीन भाग बन गया न खेद तीन भागों में विभाजित हो गया अगर कोई डाउट है तो मुझे बता दो ठीक है आगे बढ़े खेद तीन भागों में विभाजित हो गया अगला अगला परसन क्या कह रहा है इन भागों के आकार क्या है तो भाई इसको भी लिख दो All parts are like a triangle तीन पागों में विभाजित हो गया उसके नाम भी लिख दो विभाजित हो गया लिखतो और यह से तिर्भूज कौं तीन भाग भई लिको लिको पई-पे एक्वो पेए एक्यू और एक लिखलो तो भूज पई असरी और तिर्भूज कि क्यू ए-a-r क्यू ए-a-r यह क्या है उस खेत के तीन बहां हैं जिनमें यह भाधित हुआ है ठीक है आप इनका नाम अलग तरीक के से भी लिख सकते हो मैंने ऐसे लिखा पी सिस्टाव सारी पी ए ऐफ लिखा kalian यहां प्लेज़। यह पिर एसफ्ट लОगों आप लिख सकते हो ठीकर है कि अ आगे में लिखेंगे सभी भाग तिर भूज आकार के हैं, क्या हैं? तिर भूज आकार के हैं, हिंदी इंगलिस दोनों बता दे रहा हूँ, ठीक है? समझ गए ना बाबू? अगला कह रहा है कि वो किसान बराबर बराबर भागों में गेहूं और दालने बोना चाहती है, तो ऐसा कैसे करे भई बराबर बराबर भागों में वो बोना चाहती सिर्फ दो फसल कितनी फसल दो एक में एक गेहू एक दाल लेकिन यहाँ पे तीन भाग हो गये हैं तो भई यह डेर डेर कैसे करेंगे यानि कैसे वो बोए किस भाग में गेहूं बोए किस में डाल बोए जिससे की बराबर बराबर गेहूं और बराबर बराबर डाल पैदा हो मतलब उसका छेतरफल बराबर होना चाहिए तो देखो बाबू आपको ये चीज मालूम है क्या मालूम है अगर कोई दो रेखाएं आपस में पैरलल हैं समानतर हैं उनके बीच में कोई तिर्भुज बनता है कोई दो रेखाएं आपस में समानतर हैं उनके बीच में कोई तिर्भुज बन रहा है तो जो तिर्भुज का छेतरपल होता है वो चतुर्भुज के छेतरपल के आदे के बराबर होता है तो यहाँ पर यही हो रहा है P, Q दोनों क्या है P, Q और R, S समानतर रेखाए है P, Q और R, S क्या है Parallel Line है और इनके बीच यह तिर्भुज बन रहा है P, A, Q बन रहा है ना नहीं समझ मेरा मैं दिखा दूँ अलग से यहाँ देख लो छोटा सा फिर मिटा दूँगा ठीक है देखो भाई ऐसा समझो मैं यह कहना चाहता हूँ मैं यह कहना चाहता हूँ आँ मैं यह कहना चाहता हूँ बलो ऐसा हो रहा है कि नहीं सबस्ते एंग है और यह पीक्यू और आरे समंतर लाइन है और उन्ही में बैस पर क्स क्तिक कैसेद्र फल बराबर हो जाता है और चत्रबुच केश्थ पल के बराबर तो नीचे आप लिखो गए इसमें नीची आप लिख लिजिए ये चीज समझने वाली है सब कुछ लिखा नहीं जा सकता है यहां पर ठीक है समझते चलिए अगर चाहे तो आप अपने हिसाब से लिख भी सकते हैं तो इसका तीसरा अंसर यह हो जायागा ऐसे लिखो चूंकि तिर्भुज पी ए क्यू चूंकि त अपई प्यूज आरेस हैने यह ठीक है ठीक है ना बाबू याणि जो इतने का छेटरफल है वह आधे चतुरुभुजी के चैटरफल के बराबर है तो आयसी ठी-टि में आप क्या करोगे आएसी ठीति में आप क्या करोगे भाइस सीदी सी बात है कि सीदी सीघाता जाने लि हम मानते हैं पूरा-पूरा पूरा अगर इसका चार अंक मिलता है इसका भाग का तो दो इसका है बाकी एक-एक इसका है कि समझ गए ना यानि इसमें जो चीज बोया जायागा इतने में वह आधे के बराबर होगा पूरे समझ रहे हो और आधे में यह दोनों है यानि तीन तिहाय हिंसा हो गया ऐसा समझ लो समझ गए ना यानि इस तिरभूज में जितना आप हसलो बोयेगी यह जो बड़ा वालब पी-ए-क्यू इसमें वह पूरे खेत का आधा के बराबर होगा तो आपनी चे लिखिए किसान को गय हूं और दालें बराबर बराबर भाज में बोने के लिए बोने के लिए तिर्भुज P A Q वाले भाग में गे हूँ दिखलो तिर्भुज P A Q वाले भाग में गे हूँ बाकी सेस तिर्भुज P A S और तिर्भुज Q A R में दाले उगानी होगी तिर्भुज P A Q वाले भाग में गे हूँ पाकी सेस तिर्भुज P A S A और Q A R वाले भाग में दाले उगानी होँगी या फिर या फिर दूसरा अप्सन भी है दूसरा अप्सन भी है लोग कहेंगे नहीं हम इसमें ही गेहूं क्यों उगाएं कोई जरूरी है कि जब आधा अधा है तो हम इसमें दोनों गेहूं उगाएंगे इसमें दाल उगाएंगे तब कोई दिक्कत नहीं है नीचे लिखो या या फिर अथवा करके लिखो नीचे दोनों अंसर समाने चाहिए जो भी लिखो ठीक है अथवा किसान को बराबर बराबर भाग में गेहूं और डाले उगाने के लिए तिर्भुथ पी एक्यू वाले भाग में दाल याद रहे हैं पिछले बार मैंने गेहूं लिखाया tep से दोनों भाग P,S,A तथा क्यूं ए आर में गेहूं गाना होगा ठीक है समझ गये नहीं तथा से दोनों भाग इसमें तो इस तरह से आपका 9.2 पूरा कंपलिट होगे अगर कोई डाउट है ताप कमेंट करके बताइए और अगर आप हमें पहली बार देख रहें तो पीवियर स्टेडी लहाबाद को यूटूब पे साब्सक्राइब जरूर करें पीवियर स्टेडी 3.0 चैनल को भी टाओ है नोट कर लिजिए इस क्रेंसाठ ले लीजिए कुछ भी कहना है अपने दिल की बात तो उसे कमेंट करके बता दी जिए जल्दी खरीए फटाफट बाएं